के केस में हम पेरीमीटर वर्ड यूज़ नहीं करते हैं, है वही चीज़, it is the sum of the its boundary, यानी कि बाउंड्री की जो टोटल लेंथ को हम क्या करते हैं, पेरीमीटर बोलते हैं। बट circle के केस में पेरीमीटर वर्ड यूज़ नहीं होता है, we use the word circumference, ठीक है, रोल वही है, ठीक है। अब it means it is the total length, ये जो इसकी बाउंड्री दिख रही है इसकी टोटल लेंथ को हम क्या बोलते हैं, circle के केस में सर्कमफ्रेंस बोलते हैं, ठीक है। As for the circumference of circle we have a certain formula that is two pi r, ठीक है। अब यहाँ जो r representing the radius, r क्या होता है, circle की रेडियस होती है, ठीक है। और अगर जैसे डायमीटर कभी कभी गिवन हो तो डायमीटर अगर गिवन है तब हम उस फॉर्म में क्या होता है फॉर्मूला, उस फॉर्मूले में एक और फॉर्मूला होता है that is pi D, ठीक है। तब सर्कमफ्रेंस का फॉर्मूला क्या हो जाता है, पाई डी, क्योंकि डी इक्वल्स टू क्या होता है, टू आर, यानी टू इंटू रेडियस होता है, ठीक है। या तो आप ये कर लीजिए या फिर डायमीटर की को हम जो है निकालना हो तो रेडियस को टू से डायमीटर अगर हमें दिया हो और रेडियस फाइंड आउट करनी है तो क्या करते हैं हम, डायमीटर को टू से डिवाइड कर लीजिए, रेडियस आ जाएगी, है ना। अब देखिए इसमें जो आप सिंबल देख रहे हैं, the symbol पाई, ठीक है, इस पाई की दो वैल्यूज़ होती हैं। The first value is twenty two upon seven, ठीक है, and the another value is three point one four, ठीक है। अब देखिए कहाँ हमें कौन सी वैल्यू लगानी है, ये बहुत ध्यान रखना है, ठीक है। अगर क्वेश्चन में आपको कहीं भी कुछ नहीं मेंशन किया है कि आपको पाई की जगह कोई सर्टेन वैल्यू लगानी है, तब हमेशा ध्यान रखिएगा, तब हमेशा हम क्या लगाते हैं, ट्वेंटी टू अपॉन सेवन ही लगाते हैं, ठीक है। बट अगर क्वेश्चन में मेंशन किया गया कि आप पाई इक्वल्स टू क्या लगाइए, थ्री पॉइंट वन फोर लगाइए, तब हम लगाएंगे, केवल तभी हम लगाएंगे थ्री पॉइंट वन फोर। अदरवाइज जो इसकी जो वैल्यू है मैक्स, हम हमेशा क्या लगाते हैं, twenty two upon seven. So let's start few question based on this. And the first one they are saying find the circumference of the circle whose radius is 28 centimeter. अब देखिए सर्कमफ्रेंस हमसे फाइंड आउट करवा रहा है और क्या गिवन है, आर की वैल्यू गिवन है, ठीक है, that means radius given है। So we have the formula that is C equals to क्या होता है, टू पाई आर। अब देखिए यहाँ कहीं भी लिखा नहीं उसने कि आप पाई इक्वल्स टू क्या लगाइए, थ्री पॉइंट वन फोर लगाइए, तो हमने क्या कहा, जब तक वो कहेगा नहीं तब तक हम क्या लगाएंगे, ट्वेंटी टू अपॉन सेवन ही लगाएंगे, ठीक है। तो वैल्यू पुट कर लीजिए इस फॉर्मूले में, टू की जगह आ गया टू और पाई की जगह क्या लगा दिया हमने, ट्वेंटी टू अपॉन सेवन, और यह हो गया हमारा आर की वैल्यू हो गई, ठीक है, this is twenty eight. Now अब देखिए जो सिंप्लीफाई हो रहा है उसे सिंप्लीफाई कर लीजिए, सेवन वन जा सेवन और सेवन फोर जा ट्वेंटी एट, ठीक है, इनकी मल्टीप्लाई कर लेंगे, कितना आ जाएगा one seventy six. This is the final answer, ठीक है, one seventy six centimetre is the circumference of that circle. Now the next one is, now in this question we have to find the radius of circle whose circumference is 176 centimeter. अब देखिए यहाँ क्या है, हमें क्वेश्चन में ही सर्कमफ्रेंस गिवन है और उल्टा हमसे क्या पूछ लिया, रेडियस फाइंड आउट करवा ली, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, देखिए as we have the formula for the circumference that is two pi r, ठीक है। हमने एज्यूम कर लिया रेडियस इक्वल्स टू आर, जो रेडियस को हम इसमें सिंबल में एज्यूम करते ही करते हैं, ठीक है। अब देखिए एक चीज़ देखिए, ये भी सर्कमफ्रेंस है और ये भी सर्कमफ्रेंस है, that means दोनों को आप इक्वल रख सकते हैं, है ना। We can put it as two pi r equals to one seventy six, और हमें वैल्यू किसकी निकालनी है, हमें तो आर की वैल्यू चाहिए, तो बाकी का कहाँ पहुँच जाएगा, ये सब इंटू में होते हैं, इंटू का अपोजिट क्या होता है, डिवाइड, यानी कि डिवाइड में पहुँच जाएगा। अब देखिए पाई की वैल्यू क्या होती है, ट्वेंटी टू अपॉन, पाई की वैल्यू कितनी होती है, ट्वेंटी टू अपॉन सेवन, है ना, वो वैल्यू पुट कर लेंगे। अब देखिए ट्वेंटी टू अपॉन सेवन, ये जो अपॉन वाला सेवन होता है ये ऊपर पहुँच जाता है, ठीक है, क्योंकि ये इसके अपॉन के अपॉन में है, ठीक है, तो ध्यान रखिएगा। तो इसे हम ऐसे लिख लेंगे as twenty two upon seven को हम यहाँ क्या हो जाएगा, इसका रिवर्स हो जाएगा, it will be seven upon twenty two. अब इसके बाद इसे सिंप्लीफाई कर लेंगे, ठीक है, एज इलेवन से कट जाएगा, देखो इलेवन वन जा इलेवन, इलेवन टू जा ट्वेंटी टू, और ये देखो इलेवन वन जा इलेवन, और इलेवन सिक्स जा सिक्सटी सिक्स, हम देखो टू वन जा टू, टू एट जा सिक्सटीन, और ये देखिए टू वन जा टू, और टू फोर जा एट, सेवन फोर जा कितना होता है ट्वेंटी एट। अब देखिए यहाँ हमने क्या कर लिया, रेडियस निकाल ली, ठीक है, रेडियस कितना आ गया, the radius of the given circle is twenty eight centimetre. Clear, simple. Now let's solve one more question based on this, as they are saying the diameter of a wheel. देखिए व्हील किस शेप का होता है आपको मालूम है, देखिए व्हील क्या होता है, एक सर्कुलर शेप का होता है। अब उसकी क्या दे रखी है इसमें, a wheel of a car is seventy cent diameter, इसकी क्या दे रखी है, डायमीटर दे रखी है, पूरी लेंथ दे रखी है, ठीक है, डायमीटर। अब देखिए डायमीटर तो हमारे उसमें था नहीं, क्या करेंगे हम, they are saying how many revolution it makes to travel one point six one point six five kilometre. ये जो है ये व्हील को हमने क्या करा है, आ, ये चक्कर लगा रहा है, तो एक चक्कर अगर देखें तो इसमें हम आ, ये कैसे, ये अगर ये व्हील जो है किसी फील्ड पे मूव करेगा तो क्या होगा, उसकी पेरीमीटर से टच होगा, यानी कि जितने इसका सर्कमफ्रेंस होगा वही उसका क्या होगा, फर्स्ट वन रेवोल्यूशन एक होगा, ठीक है, वन रेवोल्यूशन उसके वन पेरीमीटर के इक्वल होगा। So let's solve as we are having radius निकाल लेंगे हम, that is diameter upon two, ठीक है, क्या होता है रेडियस, क्या होता है डायमीटर का हाफ होता है, निकाल लीजिए। We have the formula that is two pi r, ठीक है, इसमें वैल्यू पुट कर लेंगे, सेवन वन सेवन, सेवन फाइव ज़ा थर्टी फाइव, या आप चाहें तो पाई डी वाला फॉर्मूला भी लगा सकते हैं, ठीक है, दोनों से ही सेम आंसर आएगा। नाउ अब देखिए ये कितना हो गया, अब देखिए सर्कमफ्रेंस आ गया टू ट्वेंटी सेंटीमीटर, तो ये जो सर्कमफ्रेंस होगा it will be equals to one revolution, ठीक है, उसके जो एक चक्कर के इक्वल होगा ये, ठीक है। अब हमें पूछा कितना है, वन, हम क्या निकालेंगे, देखिए यूनिटरी मेथड का यूज़ करेंगे यहाँ पे। हम क्या करेंगे, पहले वन का निकाल लेंगे, तो ये क्या हो जाएगा, अपॉन में आ जाएगा टू ट्वेंटी। अब देखिए यहाँ जो बात हो रही है वो है किलोमीटर में, और हमारे पास वैल्यू किस में चल रही है, सेंटीमीटर में, ठीक है। तो हमें क्या करना पड़ेगा, पहले से जो है किलोमीटर में कन्वर्ट कर लेते हैं। As we know one kilometre equal to कितना होता है, ठीक है, one kilometre equals to as one tens hundred, देखिए कितना होता है, वन लाख सेंटीमीटर, है ना। तो यहाँ क्या करेंगे हम, वन लाख किसमें आ जाएँगे, अब इसके इंटू में आ जाएँगे। अब हम रख सकते हैं, ठीक है, that is one point six five kilometre equal to कितना हो जाएगा, वन पॉइंट सिक्स फाइव रख लेंगे और इसे सिंप्लीफाई कर लेंगे। जब सिंप्लीफाई करेंगे तो कितना आ गया, सेवन फिफ्टी रेवोल्यूशन, यानी कि वो पूरा उसे कितने रेवोल्यूशन लेगा उसे कवर करने में, सेवन फिफ्टी रेवोल्यूशन लेगा, सेवन फिफ्टी चक्कर लगाएगा। Clear. Now let's learn about the area. देखिए एरिया क्या होता है, area is the region encloses by a plane figure, ठीक है। जैसे मान लो कोई भी एक प्लेन फिगर है सपोज, अब इसमें जो इसका अगर हम एरिया की बात करें, देखिए जब पेरीमीटर की बात करते हैं that we are means we are talking only about its perimeter means boundary. अब जब एरिया की बात करते हैं that means उसका जिसने कितना सरफेस कवर करा है उस पूरे सरफेस की बात कर रहे हैं, ठीक है, ध्यान रखिएगा। So area is the complete surface. That now अब देखिए area of rectangle we have a formula that is L into B, and for the area of square we have a formula side into side, और इसे हम ऐसे भी लिख सकते हैं side to the power two, ठीक है। इस पावर टू का मतलब है that is हम बोलते हैं साइड स्क्वायर, ठीक है। इस पावर टू का मतलब होता है देखिए जितनी पावर होती है उस टर्म को हम उतनी बार लिख सकते हैं। देखिए साइड की पावर टू है, that means हमें कितनी बार लिख दिया, ऐसे टू टाइम लिख रखा है, ठीक है। Now let's solve few question based on this. As the first question they are saying find the area of rectangle whose length and breadth is given. देखिए एल और बी की वैल्यू गिवन है, हमें क्या करना है, एरिया फाइंड आउट कर लेना है। सो लेंथ है, ब्रेथ है, as the area of rectangle क्या होता है भाई, एल इंटू बी, ठीक है। एल की वैल्यू कितनी है फोर्टी सिक्स और बी की वैल्यू कितनी है ट्वेंटी फाइव, मल्टीप्लाई कर लेंगे कितना आ गया वन थाउजेंड वन हंड्रेड फिफ्टी। अब देखिए एक बात का और ध्यान रखिएगा, हमने ये क्या लगा है, देखिए इसका यूनिट लिखी थी सेंटीमीटर, उस पर भी हमने क्या लगा दिया स्क्वायर। तो ध्यान रखिएगा एरिया हमेशा किस में आता है, स्क्वायर यूनिट में आता है। जो भी आपकी यूनिट चल रही होगी उसका क्या होगा, स्क्वायर लगा देंगे हम, ठीक है, ध्यान रखिएगा ये स्क्वायर बहुत ज़रूरी है, ठीक है। एरिया हमेशा किस में आता है, स्क्वायर यूनिट में आता है। Clear. Now let's learn to find out the area of square. अब देखिए एरिया यहाँ क्या गिवन है, साइड ऑफ स्क्वायर प्लॉट। देखिए साइड गिवन है और they are saying find the area of the square plot. So area of square हमने अभी क्या बताया था, साइड इंटू साइड, ठीक है, उसी में हम वैल्यू पुट कर लेंगे। अब यहाँ कितनी क्या वैल्यू गिवन है, fourteen, that means fourteen into fourteen, multiply करेंगे कितना आ जाएगा वन नाइन्टी सिक्स। अब देखिए यहाँ यूनिट क्या चल रही थी, मीटर, तो आंसर किस में आएगा, मीटर स्क्वायर में, ठीक है। अब इसे या तो मीटर स्क्वायर लिख लीजिए, या अगर आप ऐसा नहीं लिखना चाहते तो इसे ऐसे भी लिख सकते हैं एस क्यू और मीटर, इसका मतलब हो जाएगा स्क्वायर मीटर, ठीक है, metre square. So let's solve next question. As here they are saying a lane of 150 meter and लॉन्ग है, लेंथ दी है, एक लेन की लेंथ दी है और ब्रेथ दी है, ठीक है। दैट मीन्स एक रोड है, उसकी लेंथ और ब्रेथ गिवन है। अब उस पर हमें क्या करना है, उस पर ईंटें बिछानी, पेव्ड विद ब्रिक्स, यानी वहाँ पे हम क्या करना है, एक खड़ंजा डालना है, that means वहाँ पे एक ईंटें बिछानी है। अब हर एक ईंट की मेजरमेंट दे रखी है, लेंथ और ब्रेथ गिवन है, तो हमें पता करना है कि भाई इस वहाँ कितनी ईंटें लग जाएंगी, कितनी ब्रिक्स रिक्वायर्ड है हमें, ठीक है। तो देखिए हम क्या कर रहे हैं, ऐसे क्वेश्चन में हम क्या करते हैं, देखिए टोटल जो है रोड का एरिया निकाल लीजिए जहाँ पे ईंटें लगानी है, ठीक है, वो भी कैसा एल और बी गिवन है, that means rectangular होगा, और जो ब्रिक्स होती है वो भी रेक्टेंगुलर शेप की होती हैं, ठीक है, उसका एरिया निकाल लीजिए, ठीक है। अब दोनों जो ब्रिक के एरिया को से जो है हम टोटल एरिया को डिवाइड कर लेंगे, पता चल जाएगा कितनी ईंटें चाहिए हमें। So let's find out the length, देखिए लेंथ ऑफ रोड है, देखिए यहाँ जो चीज़ दी हुई है वो सेंटीमीटर में है, ठीक है। देखिए आपका रोड की लेंथ मीटर में और ये सेंटीमीटर में, देखिए दोनों यूनिटें सेम होनी चाहिए, ठीक है, ये बहुत ध्यान रखना होता है। अब या तो दोनों को मीटर में कर लो या दोनों को सेंटीमीटर में कर लो, हमने क्या करा, दोनों को सेंटीमीटर में कर लिया, ठीक है। सो मल्टीप्लाई कर लेंगे, as we know one centimetre one metre equal to कितना होता है, ठीक है, हंड्रेड सेंटीमीटर होता है। That means सबकी किससे मल्टीप्लाई हो जाएगी, हंड्रेड से मल्टीप्लाई हो जाएगी। तो देखिए वन फिफ्टी कितना हो गया, फिफ्टीन थाउजेंड, ठीक है, और नाइन मीटर कितना हो जाएगा, nine hundred. Now we will put the formula that area of road that is L into B, multiply कर लिया, ठीक है, आ गया हमारा आंसर। अब देखिए ये कितना, ये क्या हो गया, ये एरिया है रोड का। अब क्या करेंगे हम, ब्रिक का निकाल लेंगे। ब्रिक का भी दे रखा, क्या देखा, लेंथ ऑफ ब्रेथ की बने, इससे भी हम वही फॉर्मूला रहेगा, इससे हमने निकाल लिया। अब दोनों एरिया को क्या कर लेंगे हम, डिवाइड कर देंगे, सिंपल, ठीक है। तो हमें क्या मिल जाएगा, दोनों डिवाइड करने पे नंबर ऑफ ब्रिक्स रिक्वायर्ड, यानी कितनी ईंटें लगेंगी उसे पूरा कवर करने में, ठीक है। सो पुट कर दीजिए, दोनों वैल्यू पुट कर दीजिए। देखिए एरिया ऑफ रोड हमने पुट कर दिया और एरिया ऑफ वन ब्रिक यानी एक ईंट का जो एरिया था वो पुट कर दिया। जब आप डिवाइड करेंगे तो आपका आंसर आ जाएगा that is eighty thousand bricks, यानी कितनी ब्रिक्स की रिक्वायरमेंट हो जाएगी हमें, eighty thousand. Clear. Now the next question is they are saying the length and breadth of a rectangular park. देखिए उसने खुद कह रखा है कि पार्क कैसा है, रेक्टेंगुलर शेप का, उसकी जो लेंथ और ब्रेथ किसमें एक रेशियो में गिवन है। अब देखिए हमने आपको रेशियो चैप्टर जब सिखाया था तो हमने आपको बताया था रेशियो जब ओपन होता है तो क्या होता है, एक वेरिएबल आ जाता है। तो ठीक है, हमने क्या करा, एज्यूम कर लिया let the length be five से क्या बन गया फाइव एक्स और थ्री से क्या बन गया थ्री एक्स, ठीक है। तो थ्री से हमारा क्या बन गया थ्री एक्स। नाउ अब देखिए we have the formula that is two of L plus B, इसमें वैल्यू पुट कर ली हमने, फाइव एक्स और थ्री एक्स कितना हो गया, फाइव और थ्री कितना हो गया एट एक्स, ठीक है, और टू इंटू एट एक्स कितना हो जाएगा, टू एट जा सिक्सटीन, that means हमारा कितना आ गया सिक्सटीन एक्स आ गया।
नाउ अब देखिए यहाँ पेरीमीटर गिवन भी है, क्वेश्चन में ही गिवन है, डैट मीन्स ये भी पेरीमीटर हो गया और ये भी पेरीमीटर हो गया, दैट मीन्स दोनों को आप क्या कर सकते हैं, इक्वल कर सकते हैं। देखिए क्वेश्चन में गिवन है भाई perimeter of rectangular park is 128 और अभी आपने इस साइड की हेल्प से भी निकाला, दोनों है तो सेम चीज़, सो इट मीन दोनों को इक्वल रख सकते हैं। Now sixteen x equals to कितना हो गया वन ट्वेंटी एट, एक्स की वैल्यू चाहिए तो सिक्सटीन का पहुंच जाएगा अपॉन में, और सिक्सटीन एट से कितना होता है वन ट्वेंटी एट, यानी एक्स की वैल्यू कितनी आ गई, एट आ गई। अब ये एट जो है हम किस में रख देंगे, इन दोनों में रख देंगे, तो हमें क्या मिल जाएगा, उस पार्क की लेंथ और ब्रेथ मिल जाएगी। So the length of park that means five x, यानी फाइव इंटू एट, फाइव एट जा कितना होता है फोर्टी, ऐसी breadth of park that means three x, that means three into eight, three eight जा कितना हो गया ट्वेंटी फोर। अब हमसे लेंथ और ब्रेथ तो पूछी नहीं उसने, उसने क्या पूछा है, आप फाइंड आउट करिए एरिया। अब एरिया के लिए फॉर्मूला देखिए, हमें लेंथ ब्रेथ मिल गई, अब तो हमसे वो कुछ भी पूछ ले, ठीक है। अब हम निकाल लेंगे एरिया ऑफ पार्क कितना हो जाएगा, लेंथ इंटू ब्रेथ, ठीक है, रेक्टेंगुलर शेप का है, ठीक है, दोनों को मल्टीप्लाई कर लेंगे। एज फॉर्मूला क्या होता है, एल इंटू बी, एल forty और ट्वेंटी फोर की मल्टीप्लाई कर देंगे, कितना आ जाएगा नाइन सिक्सटी। अब देख बात का ध्यान रखना क्या है, हमें जो भी यूनिट होगी किस में आएगी, स्क्वायर में आएगी, ठीक है। तो कितना हो गया नाइन सिक्सटी स्क्वायर मीटर, ठीक है। So nine sixty is the final answer. So student, this is all for today. We will learn more in the next session. Thank you and have a nice day.